आईए अब सुने शमा का जादू भाद पांच अगर कोई हर दिन ये साधना करता रहा उसको फरक तुरन समझ में आएगा न सिर्फ अंदर बाहर की समस्याएं सुलजते जाएगी ये बड़ा आश्च्र है क्योंकि वो इंदर कर रही थी समस्याएं में सुलजने से पहले कि कोई हमें मुक्त करे वो भी इंदर कर रही है मगर बीच में कोई जिम्मेदारी तो ले वरना परसन कहेगा मैं क्यों शमा मांगो तो क्यों शमा मांगना इसको समझना आज पूरे विश्व में जो चल रहा है जो भी बन चुका है सभी के विचारों का असर है combination सभी के विचारों का इकटा प्रभाव आज जो दिख रहा है पूरे विश्व में विकास हो रहा है या नहीं हो रहा है बारिश हो रही है या नहीं हो रही है लोग उन्नति कर रहे है नहीं कर रहे है जो भी आज अवस्ता है देश आजाद हो गये हैं नहीं हुए है जो भी अवस्ता है ब्रश्टाचार बढ़ गया है कम हो रहा है जो भी अवस्ता है सभी के मिले जुले विचारों का असर है यह सभी मानते हैं सब्हिं के विचारों का योगदान है , फोलड़ भी , .0001 थोड़ा ही तो as .0001 कि यजि मंगो ! कि 몇 विचारों से थोड़ाओ भी जो न्यगेटिव मुझट्रिबुट् सुपार है उसके लिए मभेशिय विढ़ो ! यह मस हो जो, मैंने क्या किया, मैंने क्या किया, अगर लोग ऐसे हैं तो, मैंने क्या किया, अगर रास्ते खराब हैं तो, मैंने क्या किया इसमें, मैं आप कहोगे, सभी के मिले जुले विचारों का असर है, यानि मैं भी उसमें आ गया, तो मैं मेरा वाला पार्ट जो है वो ड इसको ऐसे समझो कि तास के पत्तेओं से कोई घर बनाता है आप जानते हैं तास के पत्ते रखकर ट्रेंगल ट्रेंगल बनाते हैं उसके उपर उसके उपर रखते जाते हैं पत्तों से बनाते हैं हाउस अफ कार्ड्स कार्ड्स के बनाते तो सभी लोगों के कार्ड्स है उसमें एककत अगका एककत घर निकलने से भी काम शुरू हो नहीं गरता नहीं। सब रिरना शरू होगा ऩ Katyya सुलजना शरू होगा। एक बत्ति के निखलने से भी काम सुरू होता है। है क्यों जीवन में आपक आपके जीवने आपके तेड्या है सब्सक्राइब एक समस्या है तो चार आठ लोग जो है ना सभी का कॉंट्रिबिशन इसमें कुछ लोग का दिखता है कुछ लोग का दिखता नहीं खाली तो आप भी वहा हो तो आप क्या कहेंगे मैं जो कॉंट्रिबुट कर रहा हूं नेगेटिव उसके लिए मुझे शमा करो सबी सब्सक्राइब मांगओ के मेरी जो नेगिटिव कॉंट्रिबिशन है उसके लिए मैं शमा मांगता हूं मांगती हूं जैसे ही यह आप शमा मांगओ के समस्या सुलजना शुरू हो जाएगी आप देखो के अभी गरी समस्या आपके जीवन की सबी समस्या सौल होने वाली यह बात अगर आप समझ गए यह मामूली बात नहीं है इसकी जो गहराई है यह आपको आज पकड़नी है आज का दिन आपके जिन्दगी का यादगार दिन बनना चाहिए आपके जिन्दगी का आपने सिर्फ अपना पत्दग दिया काम सुरू हो गया समस्या सुलईजने की तरफ जाने लग गगी कितने लोगों की समस्यां अटकी वीए कुछ आवासादमा करो, फिर देखो, watch, wait and wonder, watch, wait and wonder. ये होने वाला है, ये आश्चर आपको देखने, ये मरेकल्स देखने, आपको चमतकार जिसको बोलते है, लोग बलेगे, ये चमतकार हो गया, ये मेरी समस्या कैसे सुलश गई, ये स्वास्ता की समस्या चल रही थी, नौकरी की चल रही थी, पडोसी की चल रही थी, स्कूल मे था कुछ, college में कुछ चल रहा था, office में कुछ चल रहा था, ये project fail हो रहा था, पैसे अटके हुए थे, आप बोलेगे सब चीज़े हिलने लग गई, कुछ तो हो रहा है, जोनों ने ये apply किया है, वो share करते ही है, तो ये point मगर समझना है आवशा है, वरना आप बोलोगे मैं क्य हो रहा है, इसलिए आगे जा रहा है, देश या विश्वा, आगे जा रहा है, क्योंकि कुछ लोग ये कारिय कर रहे है, कुछ लोग नौ बज के नौ मिनिट पर प्रातना कर रहे हैं, हर दिन नौ बज के नौ मिनिट पर प्रातना कर रहे हैं, जिनके विचारों का नया contribution, प रहें मेरी जो समस्याइं घर में है मेरे समाज में मेरे मोहले में उनके लिए तो मैं शमा मांग लूँ अपना पत्ता निकाल दूँ तो यह जो नेगेटिव साजेदारी थी वो समाप्त हो जाए फिर पत्तों का समस्याओं का किला तूट गया सुलजना शुरू हो गया आपका तो मोबाइल आपको याद दिला रहा है अब उसके पीछ नगा के रखहा है आपने अब इसको आप मोबाइल नयी ब cœurोगे आप लोगे यह शमा का डस्तर है इसमें हमको सुनाई भी देता है इस निको शमा का डुस्टर है इसमें सुनाई भी देता है तो यह मरे kilow क्र लेगा आपके जीवन में, अभी भी खुछ लोगों अंदर विचार रहेगा उनको भी बता दे, जिनको विचार ये ए कि मैं क्यू 심 BBQ शमा माँगों, तो उनके लिए कुछ बातें समझ लो पहले शमा किनको मांगनी है जो जवान है जो जवान है उनको मांगनी है अब जवान का अर्थ समझना है उम्रे से नहीं है जवान का सम्मन जवान का अर्थ है जिसके पास जय है जड़, दनवान जो होता है, उसके पास दन होता है, दनवान, जवान के पास क्या होता है, जड़, जवान, जड़ का अर्थ है जागरती, जिसके पास जागरती है, जो जागा है, अब दो लोगों में जगड़ा है, दोनों में से शमा कौन मांगे, जो जाग्या, जो जागा ह उसको शमा मांगनी है, जो जमेदार है, जो जमेदार है, जमेदार, अपना अपने परिवार का, या अपने मोहले का, या अपने समाज का, या अपने देश का, जितनी भी जमेदारी आपको लगती है, कुछ लोगों को लगए का नहीं, सिर्फ मेरे परिवार की जमेदारी मेर तो ठीक है, तो आप ये श्मा साधना करो, खाली अपनी भी जिमेदार ही लेते होो, तो भी ये साधना करनी चाहिए, खुद को साफ करने के लिए ये साधना करनी चाहिए है, तो पहली बात जो जिमेदार है, जागरत है, जवान है, दूसरी बात, जो खुद की खोज, खुदाई, खुदा से करवाना चाहते, जो खुद की खोज, खुदाई, खुदा से करवाना चाहते, यानि जो सुएं को जनना चाहते हैं, उन्हें ये साधना करनी है, और तिसरा, जो प्रेम के प पक्षी है जो प्रेम के पक्षी है पेड़ पर कई पक्षी बैठे है फल है उस पर और उस फल के लिए अगर पक्षी जगड रहे आपस में तो एक पक्षी नहीं जगड रहा है वो बोलता मैं प्रेम का पक्षी हूँ यानि कि क्या मैं प्रेम के पक्ष में हूँ मैं प्रेम के पक्षमे हों जो भी प्रह्म के पक्षमे है वो शमा मांग लेगा और किल लोगों को शमा मांगनी चाहिए जो आंतरिक जगत के नियमों के साथ जीवन जीना चाहते हैं बाहर के जगत के तो नियम आप जानते आंतर जगत के अंतर जगत का विचार नियम अदृष्य नियम अंतर जगत के जो नियम है बहे अदृष्या है अदृष्य पर चलना कोई चाहता नहीं सबी किस पर चलना जो दिखता है उस पर ही चल पाते कुछ लोग mentally, मानसिक करम, आध्यात्मिक करम से अपना जीवन चलाना चाहते है हमें बाहर कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ती है अगर हम अंदर काम करते हैं, बाहर खुद बखुद चेंजिस शुरू होती है जिन लोगों को आंतरिक जगत से अपरेट करना है बाहर से लोगों को डाट डपट कर काम नहीं करवाने अंदर से चेंज लाकर उन लोगों को शमा साधना करनी है और शमा साधना करनी यानि उस परसन को थोड़ी आप जाकर बोलने वाले है कि आपको शरमा आ रही है, कि तुम मुझे माफ करो बली परसन को मत बोलो, अंदर बोलो, अंदर उससे शमा मांगो, आपको उस परसन को डारेट बोलने की ज़रूरत भी नहीं है, आपका रिष्टेदार परिवार का है, बोलोगे तो उसको अरच्छा ही लगेगा, रिष्टे और अच्छे बनेंगे, वो तो अच्छी बात है, म कैसे माफ करें उनको, उनको माफ नहीं करना है, उनको साफ करना है, उनको माफ नहीं करना है, उनको साफ करना है, साफ करना यानि क्या करना है, पाप वर्ती के लिए, यानि इश्वर को कहोगे, किरपया इने साफ करो, इनके अनर जो पाप वर्ती है ना, क्यों क्यों पाप और पाप विर्ती, विर्ती निकल गई, परसंट क्लेर हो गया, इनको साफ कैसे करना है, जो भी अपराद कर रहे हैं लोग, उनको शमा मत करो, उन्हें साफ करो, उन्हें साफ करो, जीजस ने क्या किया, जीजस का एक्जम्पल सब को मालूम है, सूली पर वे क्या कह रहे हैं, हे इश्वर, हे इनसाफ के इश्वर, शब्दा लग थे, मर अर्तव ही था, हे इश्वर, इन लोगों को शमा करो, क्योंकि ये लोग नहीं जानते, कि ये लोग क्या कर रहे हैं, क्योंकि ये जानते नहीं हैं अभी, तो आप क्या शमा मांगो, हे अपराधियों के लिए शमा मांग रहे हो, है इश्वर, इनको माफ करो, क्योंकि ये लोग नहीं जानते हैं क्या कर रहे हैं, ये आप क्यों कर रहे हो, पाप वर्ति को मिटाने के लिए, पाप की जो वर्ति है, आदत, आदत, उस आदत को मिटाने के लिए, ये तो कर सकते हैं, उसको आप शमा नहीं कर रहे है मगर कम से कम ईश्यवर को कह सकते है कि यह लोग नहीं जानते यह क्या कर रहे हैं जो जाग गया है वो प्राथना कर सकता है जीजस ने जैसे की, देखो, राम चंद्र जी है, वे राक्षास का वद करते हैं, उन्हें से शमा मंगते हैं, कि मझे शमा करना, आप लें, क्या मांगने की जरुद्थी, ताड़का का वद किया, और ताड़का मर रही है, तो उससे शमा मंग रहे हैं, मझे शमा करना, यह यह इतना कैसी है, क्या उन्होंने ताड़का का वद नफरत से किया, आज लोग क्या कर रहे हैं, नफरत से मारना चाहते, इसलिए आज आते ही जो कहा, प्यारे खोजीओं और प्यारे फोजी भाईयों, प्यारे फोजी भाईयों, यानि बॉर्डर पर युद्ध होता है, नफरत स नहो, शमा साधना करके जब युद्ध होगी, तो देखो के युद्ध ऐसी तल जाएगी, युद्ध तल जाएगी, अगर फोजी ये ज्यान पराप्त करें, खोजी तो करी रहे, खोजी तो करी रहे, फोजी भी, फोजी भी अगर ज्यान पराप्त करें, और समझ के साथ जा आप जिम्यदारी लेने वाले हो और वो जिम्यदारी अंदर लेनी है आपको यह नहीं का बाहर जाके बोजादो दोसरों का आपको का अंदर साफ करना शुरू कर दो बाहर असर शुरू हो जाएगा इतनी ताकत इस शमा साधना में है अगर वाकई आपको पता चल गया कि मेरा कॉंट्रिबिशन क्या है नेगेटिव उसे मुझे निकालना है मैं जो द्वेश कर रहा हूं नफरत कर रहा हूं वो मेरा कॉंट्रिबिशन है यह कॉंट्रिबिशन में कट कर दूं